वेल्कम तो युणिवर्सिटी एकेडमी यूट्यूब चैनल आज हम लोग न्यू यूनिट स्टार्ट कर रहे हैं जिसमें हम टॉपिक पढ़ेंगे इंट्रोडक्शन टू डिजिटर एलक्ट्रोनिक्स तो इसमें हम नंबर सिस्टम स्टार्ट करते हैं नंबर सिस्टम स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोग को थोड़ा सा बता देती हूं कि कम्प्यूटर जो होता है यह अपने इसके अंदर हम कोई चाहें वर्ड चाहें कोई लेटर हम इसमें जब भी फीड करेंगे तो वो उसे ऐजा नंबर अपने अंदर फीड करता है जैसे कि सपोज अगर हम कोई number store करते है ए letter A हम store करते है तो इसको as a number computer अपने अंदर सेफ करेगा ठीक है और जो number computer system अपने अंदर use करता है वो होता है हमारा binary number यानि की computer अपने अंदर binary number के form में ही numbers को feed करता है like binary number होते हैं हमारे 0 या फिर 1 यह हमारे binary number कहलाते हैं और हम यानि कि human beings जो daily day to day life में number system जो use करते हैं वो decimal number system होता है decimal number system जिसका की base जो होता है वो 9 होता है और binary का base होता है 2 मतलब human beings decimal number यूज़ करते हैं और computer जो है वो binary number यूज़ करता है तो चलिए फिर start करते हैं number system actually number system जो है वो हम यहाँ पर चार्थ रखे number system की study करेंगे जिसमें हम पहले study करेंगे about binary number system उसके बाद हम study करेंगे octal number system then decimal number system and then we will study hexadecimal number system तो one by one करके यह चारो number system को हम deeply study करेंगे और इनसे related जितने भी questions होंगे वो हम solve करकर देखेंगे तो पहला binary number system है हमारा ठीक है इन सबके एक बार base देख लेते हैं binary का जो base होता है वो होगा आपका 2 octal का base होता है आपका 8 decimal का base होता है 10 hexadecimal का base होता है 16 यह आपको याद रखना है हम number system study कर रहे हैं जिसमें 4 रखे number system है first binary, second octal, third decimal, fourth hexadecimal binary का base 2 है octal का 8 है decimal का 10 है और hexadecimal का 16 है base से मतलब यहाँ पर यह है कि इसमें जो हम number study करेंगे वो हम सिर्फ 0 और 1 number study करेंगे octal में हम जो study करेंगे वो हम 0 से लेकर के 7 तक के number के बारे में study करेंगे 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 8 तक क्यों नहीं गए क्योंकि हमने 0 से start करा है इसलिए 0 से लेकर के 7 तक के जो number आएंगे वो octal number system के अंदर आएंगे decimal का base है हमारा 10 यानि कि यहाँ पर हम 0 से लेकर के 9 तक के numbers के बारे में study करेंगे 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and 9 hexadecimal का base है हमारा 16 यानि कि यहाँ पर जो हम number study करेंगे वो हम 0 to 15 number के बारे में study करेंगे यानि कि हम लिख सकते हैं 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, then 10, 11, 12, 13, 14, and 15 यहाँ पर 0 से लेकर के 15 तक के number लिख दिये हैं hexadecimal में 10 जो है यहाँ पर represent करता है A को 10 को हम यहाँ बोलेंगे A, 11 को B, 12 को C, 13 को D, 14 को E, and 15 को हम बोलेंगे F यह हमें hexadecimal में याद रखना है कि 9 के बार जो भी numbers होंगे हम उनको 10 to 15 को हम A to F number तक लिखेंगे 10, 11, 12, 13, 14, 15, इनको हम लिखेंगे A, B, C, D, E, F तो यह हमारे 4 तरह के number system है जिसमें सब के base मैंने आपको बता दिये और उसमें हम कितने numbers के बारे में study करेंगे वो मैंने आपको बता दिया है binary में जब question आएगा, actually जब questions जब आएगे तो इस तरह चे पूछा जाएगा कि जैसे यह कोई question है जिसका base 2 है यानि कि यह binary में कोई number आपको given होगा जिसको आपको find out करना है decimal में तो जो left side वाला होगा हो given होगा और right side वाले की value आपको find out करनी होगी यहाँ पर 2 शो कर रहा है कि यहाँ पर जो number given होगा वो binary में होगा और जो 10 शो कर रहा हो यह शो कर रहा है कि जो result आएगा वो decimal में आपको लाना है यहाँ पर मैं आपको बता देती हूँ कि जो binary होगा उसमें यहाँ पर आप उसको इस तरह से represent करेंगे octal मतलब bracket में उसके नीचे 2, octal को इस तरह से बनाएंगे, bracket उसके नीचे 8, decimal को आप इस तरह बनाएंगे bracket उसके नीचे 10, hexadecimal को इस तरह बनाएंगे, bracket उसके नीचे 16 यह इनको इस तरह से आप represent करेंगे सारे numbers को ठीक है चलिए one by one करके देख लेते हैं कि हम कैसे इसमें study करेंगे उससे पहले जितने भी तरह के conversions हैं वो मैं आपको बता देती हूं इसको rough कर देते हैं हाँ आपको यह याद रखना है कि hexadecimal में जीरो से 9 तक की तो desert आपको याद रखनी है और उसके बाद 10 से लेकर के 15 तक के जो number होंगे उन्हें आप A, B, C, D, E, F से represent करेंगे चलिए one by one करके देख लेते हैं तो अब हम study करेंगे conversion के बारे में Next है हमारा conversion जितने भी तरह के हम conversion पढ़ने वाले हैं उसका एक overview यहाँ पर दे देते हैं यहाँ पर हम conversion जो study करेंगे वो पहले हम पढ़ेंगे हम पहले convert करकर देखेंगे binary को octal में then binary को decimal में then binary को hexadecimal में ठीक है इसके बाद further यहाँ पर हम पढ़ेंगे octal को binary में then octal को decimal में then octal को hexadecimal में ठीक है then इसके बाद हम study करेंगे decimal को binary में then decimal को octal में then decimal को hexadecimal में और उसके बाद हम study करेंगे hexadecimal को binary में then hexadecimal को octal में then hexadecimal को decimal में तो यह हम conversions यहाँ पर study करने वाले हैं one by one करके यह सारे conversions हम देख लेते हैं ठीक है यह conversions हम आज study करेंगे तो one by one करके यह सारे conversions देख लेते हैं तो पहला conversion हम study करेंगे conversion binary into octal इसको rough कर देख पहला conversion है हमारा conversion binary into octal यानि कि binary जिसका base true होगा उसे convert करना है जिसका base 8 होगा उसमें then इसके बाद हम study करेंगे इसका opposite यानि कि conversion octal into binary मतलब यह दोनों तरह के conversion आभी पढ़ेंगे हम इसमें हम क्या पढ़ेंगे उस number जिसका number base 8 होगा उसको convert करना होगा जिसका base 2 होगा इसको नाम दे दिया 1 इसको 2 यह दोनों तरह के conversions हम study करने वाले हैं तो पहले हम study करते हैं इसको study करने से पहले हम एक table discuss कर लेते हैं actually में क्या है कि जैसे हमें मालूम है binary का base होता है 2 octal का base होता है 8 तो अगर हम 8 को अगर हम यह लिखे 2 की power 3 तो वो क्या होता है 8 यानि कि हम 3 column पहले draw कर लेते हैं like this हम यहाँ पर table को form कर रहे हैं अब 8 को अगर हम 2 से divide करेंगे तो हमारे पास आएगा 4 तो इस starting से हम 4 0 and 4 1 लिख देंगे तो हमने लिखा है यहाँ 4 0 0 0 0 0 then 1 1 1 1 ठीक है अब इस 4 को हम 2 से divide करेंगे तो आएगा हमारे पास 2 अब हम starting में 2 0 लिखेंगे then 2 1 और फिर से repeat करेंगे 0 2 times 1 2 times अब इस 2 को हम अगर divide करेंगे again 2 से तो हमारे पास आएगा 1 तो अब हम 1 बार 0, 1 बार 1 लिखेंगे 1 बार 0, 1 बार 1 और इसको repeat करेंगे इस तरह यह हमारी table form हो गई है अब हम यहाँ पर यह कह सकते हैं कि यह जो हमारी table form होई है इस पे हम naming कर देते हैं यह table आपको याद रखनी है बहुत easy है इसे generate करना यहाँ पर यह हमारी table है इसमें इसको हम बोलेंगे 0 इसे 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7 ठीक है अब हम एक question discuss करते हैं suppose हमारे पास कोई question है की convert करना है हमें convert 7, 6, 1 जो की octal में given है इसको हमें convert करना है binary में इसका नाम ने दिया question number 1 7, 6, 1 एक question given है octal में इसको हमें convert करना है binary में तो हम यहाँ पर यह देख सकते हैं 7, 6, 1 7 यहाँ पर किसको represent कर रहा है 7 represent कर रहा है इसे triple 1 को तो हम यहाँ लिख देंगे 7 की जगा triple 1 ठीक है 6 किसे represent कर रहा है double 1, 0 को तो 6 की replacement में हम लिख देंगे double 1, 0 1 किसे represent कर रहा है double 0, 1 को तो 1 की replacement में हम लिख देंगे double 0, 1 यह हमारा answer आ गया binary में एक बार देख लेते हैं क्या कर रहा है question था 7, 6, 1 जो की octal में given था उसे हमें binary में find करना है तो 7, 6, 1 हमने table में देखा किसको represent कर रहा है 7 कर रहा है triple 1 को हमने यह triple 1 लिख दिया जो की यह 7 है 6 कर रहा है double 1, 0 को यह और 1 कर रहा है double 0, 1 को यह भी कर सकते हैं क्योंकि हमें पता है इसका octal का base 8 है तो उसमें जो भी number होंगे वो 0 से 7 होंगे तो हम यह देख सकते हैं 7 से जादा कोई भी number नहीं है यानि कि octal है अब जो answer आया है वो binary में आया है उसको भी एक बार verify कर लेते हैं यान जो भी number होंगे वो 0 से 1 के mid में होंगे तो हम कह सकते हैं यह सारे number हमारे 0 से लेकर के 1 के mid में है तो यह हमारा question जो है यह सही आया है यहाँ पर answer ठीक है अब next question देखते है question number 2 यह हम point form में ले लते हैं question number 2 है हमारा convert करना है 71.3 जो की octal में given है इसको हमें binary में convert करना है तो हम by using this table इसे भी solve कर लेते हैं 7 हमारा represent किसे कर रहा है इसको 1 इसे represent कर रहा है 3 इसे represent कर रहा है बस इनकी values हमारा रख देंगे तो हमारे पास question है 71.3 7 है हमारा यह triple 1 यहा हमने रख दिया triple 1 1 है हमारा double 0 1 इसको हमने रख दिया double 0 1 then point यहां पर है तो point as it is लगा दिया 3 3 की जगा है 0 double 1 0 double 1 यह हमारा आ गया binary में answer बस यह करना है हमें point है वो as it is लिख देना है बाकी जो number है वो table से हमने लिख दिया तो यह हमारा conversion आ गया octal into binary next question देखते हैं उसमें क्या करेंगे कुछ questions और देख लेते हैं अब हम question करते हैं binary to octal conversion वाले तो इसी में हम देख लेते हैं question number 3 जिसमें हमारे पास कोई question given है one double zero double one binary में given है और हमें इसका result find out करना है octal में ठीक है तो इसमें हमारे पास question है one double zero double one इसको हम पहले यह लिख देते हैं one double zero double one अब यहाँ पर हम क्या करेंगे यहाँ पर हम grouping करेंगे क्योंकि हमें मालूम है हमें octal में convert करना है तो octal के लिए हमें तीन तीन number की grouping करनी है तो पहले हमने grouping में एक यह number ले लिया यह तो पूरा complete है एक हम यह number लेंगे लेकिन यह number पूरा complete नहीं है तो यहाँ अपने आपसे zero को insert कर देंगे और यह हमारा तीन का group complete हो जाएगा अब हम यह देख सकते हैं कि यहाँ पर जो है यह किस को represent कर रहा है zero one zero जो है वो आपका two को represent कर रहा है तो हम लिख सकते हैं यह हमारा two है और zero double one किसको represent कर रहा है वो हमारा represent कर रहा है three को तो हम यह कह सकते हैं कि यह आगे answer हमारा three यानि कि यह हमारा binary से octal में convert हो गया answer है हमारा 23 इसको एक बार और देख लेदे question यह था 10011 हमने लिख लिया क्योंकि हमें octal में convert करना है तो octal में 3 number का एक group लेंगे right set शेश शुरू करेंगे 3 number का यह पूरा complete है उसको हमने लिख दिया 011 जो कि हमारा 3 को represent कर रहा है वो लिख दिया अगला number है 10 यह 3 number का group नहीं है तो यहाँ पर हमें group बनाने के लिए 0 अपने आप से हम insert कर देंगे left side में यह group complete हो जाएगा जो कि हमारा 0102 को represent कर रहा है बस हमने यह 2 लिख दिया तो 23 हमारा आगया octal में question number 4 10.11 जो कि हमें binary में given है इसको हमें octal में convert करना है ठीक है question है हमारे पास 10.11 10.11 अब हम देखेंगे क्या इसमें octal में convert करना है तो इसमें 3 number का group है नई हमें इसमें फिक group बनाना पड़ेगा तो हम यहां पर point के इस सरफ यहां पर हम एक 0 insert कर देंगे इस साइड और point के left side में हम left side में एक 0 insert कर देंगे तो यह grouping complete हो गई यह group हमारा किसको represent कर रहा है यह हम यहां पर देख लेते है 110 यानि कि 110 हमारा represent कर रहा है 6 को and अगला group हमारा क्या है यह 010 तो 010 हमारा represent कर रहा है 2 को बस हमारा answer क्या आ गया यहाँ पे अब answer लिख देना है 010 है हमारा 2 then point को as it is लगाएंगे point जैसा है as it is वैसा ही रखना है और 110 represent कर रहा है 6 को तो answer आ गया हमारा 2.6 octal में ठीक है आपको समझ में आ गया हुआ यह question एक बार और repeat कर लेते हैं question था 10.11 यह binary में given था इसको हमें octal में convert करना है जिसके लिए हमने क्या करा यहां पर तीन तीन का group बना लिया क्योंकि तीन का number का group है नहीं तो हम अपनी तरफ से 0 insert करेंगे जो हमारे पास point से पहले वाले जो number है उसमें हम 0 starting में insert कर देंगे यानि की left side में और point के बाद जो है वहाँ पर हम 0 right side में insert करेंगे तो पहले यहाँ 0 insert करके यह हमारा group बन गया यह represent कर रहा है 6 को left side वाला group बन गया 010 यह represent कर रहा है 2 को तो यहाँ पर 2 लिख दिया यहाँ point यहाँ 6 और यह आगया answer हमारा octal में चलिए फिर अगला conversion देखते हैं यह conversion तो था binary into octal और octal into binary now we will discuss about binary into hexadecimal इसको रफ्स कर देते हैं next conversion है हमारा conversion binary into hexadecimal conversion binary into hexadecimal and जो next discuss करेंगे वो है हमारा conversion hexadecimal into binary hexadecimal into binary इन दोनों को हमें discuss करना है one by one देखिए जब binary होगा तो इसका base true होगा इसको आपको hexadecimal में करना है यानि कि इसका base 16 आ जाएगा और जब hexadecimal होगा यानि कि इसका base 16 होगा इसको आपको binary में करना है तो इसका base 2 आ जाएगा तब इसका base 2 आ जाएगा ठीक है अब hexadecimal में भी हम एक table form कर लेते हैं hexadecimal में base हमारे पास 16 है यानि कि 16 को हम क्या लिख सकते हैं 2 की power 4 मतलब हम 4 column की एक table generate कर लेते हैं like this way इस तरह से ठीक है अब अगर हम 16 को 2 से divide करें तो हमारे पास आएगा 8 तो हम यहाँ पर 8 बार 0 8 time 0 लिख देंगे 8 time 1 लिख देंगे 1,2,3,4,5,6,7,8 और 8 time 1 1,2,3,4,5,6,7,8 इस तरह से हम लिख देंगे मतलब 8 times हमने 0 लिखा और 8 times हमने 1 लिखा अब 8 को अगर हम 2 से divide करेंगे तो हमारे पास आएगा 4 अब हम 4 times 0 लिख देंगे और 4 times 1 लिख देंगे तो 4 times 0 हो गया 1,2,3,4,then 4 times 1,then 4 times again 0,then 4 times again 1 अब इस 4 को हम 2 से divide कर देंगे तो हमारे पास आएगा 2 तो हम 2 times 0 लिखेंगे 2 times 1 तो यह आगया हमारा 2 times 0,then 2 times 1,then again 2 times 0,then 2 times 1 अब हम इसे repeat कर देंगे अब यह जो 2 आया इसको हम again 2 से divide करेंगे और यह हमारे पास आजाएगा 1 अब हम 1 times 0,1 times 1 लिखेंगे और इसको repeat करेंगे 0,1,0,1,0,1,0,1 इसको हम repeat करते चले जाएगे बस यह हमारी एक table बन गई यह हमने table बनाई है hexadecimal के लिए वो table बनाई थी हमने octal के लिए इस table को आपको याद रखना है generate करना हमने देखी लिया है कितना easy है बस अगर एक बार table बन जाएगी तो आपको सारी values आप आसानी से रख सकते हैं अभी तो आप table बना रहे हैं लेकि जब आप practice करते चले जाएगे तो सारी questions बिना table के भी आप कर लेंगे क्यूंकि यह सिर्फ practice से हो पाएगा यह सब एक table की shape में हमने दे दिया है इसलिए हम इस तरह से कर रहे हैं अभी क्यूंकि आपको समझा रहे हैं इसलिए बना रहे हैं वरना है आपको हर बार यह table बनाने की जरूरत नहीं है no need to draw at every question this table क्यूंकि यह practice करने से सब आपको याद हो जाएगा अब बस इस table में सब की naming हम कर देंगे जैसे की इसको हम क्या बोल रहे हैं यह हमारी table है table और यहाँ पे हम इसको बोल रहे हैं zero उपर वाली रोको फिर one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten 11, 12, 13, 14, then 15 और हमें पता है 10 से लेकर के 15 तक को हम a, b, c, d से denote करते हैं 10 हो गया a, 11 हो गया b, 12 हो गया c, 13 हो गया d, 14 हो गया e, 15 हो गया हमारा f यह हमारा representation हो गया table का hexadecimal की table इस तरह से form होगी यह सब हमने लिख दिया है यहाँ पे one by one करके question discuss करते हैं तो question जो आएगा वो इस तरह आएगा इसको rough कर देते हैं कोई question है convert करना है 61 को जो की hexadecimal में है convert करना है binary में तो कैसे convert करेंगे अब आपको देखना है कि 6 किसको represent कर रहा है यह table में 6 है हमारा यह 0, double, one, zero तो हम 6 की जगा लिख देंगे यह question है हमारा 61 जो की octal में है hexadecimal में है 6 है हमारा 0, double, one, zero 1 किसको represent कर रहा है triple, zero, one यानि कि इसको तो हम यहां लिख देंगे triple, zero, one यह आगया हमारा binary में यह answer है एक बार और डिसकोस कर लेते हैं question था यह 61 hexadecimal में था इसे हमें binary में convert करना था तो हमने देखा 6 हमारा table में represent कर रहा है 0, double, one, zero को वो हमने यहां लिख दिया और 1 हमारा represent कर रहा है 0, triple, one triple, zero, one को तो वो हमने यहां लिख दिया तो यह हमारा answer आगया binary में ठीक है यह question था एक और question करके देख लेते हैं अब point वाला question करकर देखते हैं next question है हमारा convert double, one, point, one, one, zero जो की हमारा binary में है इसको हमें hexadecimal में convert करना है यह एक और इससे पहले एक question with a hexadecimal to binary देख लेते हैं convert 8a.b जो की हमारा hexadecimal में इससे हमें binary में convert करना है 8a.d अब हम देख लेते हैं कि 8 हमारा table में किसको represent कर रहा है 8 जो represent कर रहा है वो कर रहा है इसको one, double, one, triple, zero को तो हम यहां लिख देंगे यह question है 8a.d यह हमारा hexadecimal में है 8 रिप्रेजेंट कर रहा है one, triple, zero को a किसको represent कर रहा है a कर रहा है 10 को तो हम यहां a की जगह लिख देंगे one, zero, one, zero one, zero, one, zero अब point को as it is लिख दिया then d किसको represent कर रहा है d कर रहा है हमारा 13 को represent यानि कि double, one, zero, one तो हम लिख देंगे double, one, zero, one बस यह answer आगया हमारा binary में ठीक है देखे कितना easy question था एक बार अगर आप table form कर लेंगे तो फिर answer आने में कुछ भी नहीं है एक बार और इसको recall कर लेते हैं इसमें हमने क्या कर रहा है question था 8a.d 8 हमारा represent कर रहा है 1 triple, zero को वो लिख दिया A represent कर रहा है 10 को 1010 वो लिख दिया point as it is लिख दिया D हमारा represent कर रहा है 13 को यानि कि double, one, zero, one यह हमारा answer आगया binary में तो यह conversion हो गया hexadecimal into binary एक और question ट्राइ करते हैं next question है हमारा convert करना है 1, 0 double, one, zero, one जो की binary में given है इसको हमें hexadecimal में convert करना है यह double, one, zero, one है 1, zero, double, one, zero यह binary में given है इसको हमें hexadecimal में convert करना है यहाँ पर अब हम क्योंकि hexadecimal में करना है तो hexadecimal में table जो बनती है वो चार नमबर को मिला के बनती है चार चार नमबर की यह grouping करनी पड़ेगी तो हमारे पास question है 101101 यानि कि चार नमबर का group बनाने के लिए एक ही हो गया group यह तो already बना हुआ मिल गया लेकिन इस तरफ कोई group नहीं है क्योंकि यहाँ दो ही number है तो चार नमबर का group बनाने के लिए हमें अपनी दरफ से दो insert करने पड़ेगी 0 दो zero insert करने के पास यह भी चार नमबर का एक group हमारा form हो गया तो अब हम कह सकते है 0010 इसको represent कर रहा है 2 को 0010 और अगला नमबर है 1101 तो 1101 हमारा represent कर रहा है दी को तो हम यहाँ लिख देंगे कि डबल जीरो वन जीरो है हमारा टू तो यहाँ गया टू डबल वन जीरो वन है हमारा डी यानि कि 13 तो यहाँ गया हमारा डी यह answer आगया हमारा hexadecimal में देखें कितना easy था answer आगया 2D मतलब binary में हमने convert करा और answer आया 2D hexadecimal में next question करते हैं next question हम point वाला ले लेते हैं इसमें हमें convert करना है double one point double one zero जो की binary में है इसको हमें hexadecimal में convert करना है double one point one one zero अब यहाँ पे भी हम क्या करेंगे यहाँ पर भी हम grouping करेंगे तो grouping करने के लिए हमें 44 का number बनाना पड़ेगा क्योंकि hexadecimal में convert करना है लेकिन यहाँ पर question तो हमारे पास 44 number का है नहीं तो हमें अपनी तरफ से 00 insert करना पड़ेगा अब देखो point के इस side 3 number है एक number और insert कर देंगे तो 4 का group पूरा हो जाएगा इसी तरह point के left side में 2 number है 2 number और अपनी तरफ से insert कर देंगे तो 4 number का group पूरा हो जाएगा तो यह एक group complete है यह एक group complete है अब हम यहाँ देख लेते हैं कि 0011 किसको denote कर रहा है वो denote कर रहा है आपका 3 को same 1100 किसको represent कर रहा है वो आपका कर रहा है c यानि की 12 को तो बस answer लिख देंगे यहाँ पर answer आजाएगा 0011 यानि की 3 point की जग़ा point as it is double one double zero यानि की c तो यह आगया हमारा hexadecimal में binary to hexadecimal conversion हो गया यह ठीक है I hope आपको हमारा यह lecture पसंद आ रहा होगा आप के जितने भी अगर कोई भी doubt है तो आप comment section में मुझसे पूछ सकते हैं और यह जो notes हैं यह आप description box में से download कर लेना next conversion हम अब देखते हैं यहां तक है questions in conversions तक हमने करा दिये हैं next conversion हम देखते हैं octal into hexadecimal इसको rough कर देते हैं next conversion है हमारा conversion octal into hexadecimal then उसके बाद opposite यानि की conversion hexadecimal into octal next है conversion hexadecimal into octal यह दोनों हम अभी discuss करेंगे one by one करके एक बार देख लेते हैं कि इसमें क्या करना है अगर हमारे पास जब हम conversion octal into hexadecimal करेंगे यानि कि हमारे पास base 8 होगा base 16 में हमें convert करना होगा और जब hexadecimal को octal में करना है तब हमारे पास base 16 होगा और हमें octal यानि की base 8 में convert करना होगा चलिए फिर one by one करके इनके questions discuss करते हैं उससे पहले हम एक बार देख लेते हैं कि करना क्या है जैसे suppose हमारे पास कोई number octal में given है तो सबसे पहले उस octal को हम binary में convert करेंगे then binary से हम उसको convert करेंगे hexadecimal में यह इसका question solve करने का pattern रहेगा जब हम यह वाला conversion करेंगे conversion octal into hexadecimal तो सबसे पहले octal को हम binary में convert करेंगे then binary को हम hexadecimal में convert करेंगे ओके? next conversion जब hexadecimal into octal है तब हम यह करना है जो conversion मारे पास hexadecimal है उसे हम लिखेंगे उस conversion को हम पहले करेंगे binary में convert then उसको हम convert करेंगे octal में यह इस conversion hexadecimal into octal को solve करने का pattern है hexadecimal को पहले binary में then binary को फिर हम करेंगे octal में ठीक है? चलिए one by one करके इनके question discuss कर लेते हैं तो पहला हमारा conversion है octal into hexadecimal इसको राफ कर लेते हैं question है convert 76.1 जो की octal में given है इसको हमें hexadecimal में convert करना है 76.1 को अब इसमें हम देखेंगे कि 76.1 को हम कैसे लिख सकते हैं? अभी जो मैंने आपको table बताई थी octal वाली वो आप लोगों को याद होगी नहीं याद होगी तो मैं लिख देती हूँ उसमें क्या है? जो table थी वहाँ पर हम चलिए यहाँ पर एक बार बता देते हैं टेबल थी आपकी 000 है वह हमारा इस नंबर को रिप्रेजेंट करें का conversion हो गया binary में थीक है? अब इसको हमें convert करना hexadecimal में तो यहाँ पर हम अब grouping करेंगे चार-चार नंबर की जिसके लिए हम यहाँ पर question हम देखते हैं कि इसमें हमारे पास इसको हम इस सरह से लिख सकते हैं 1, 2, 3 5 times 1 है यह 0 then 0, 0, 1 अब यहाँ पर 4 की जब grouping करनी है तो हमें पता है right side में हम point के इधर 1, 0 insert करेंगे यह group complete हो जाएगा हमारा और यहाँ पर 4 number यह already है बट यहाँ पर 2 number है इसे complete करने के लिए 2, 0 हमें insert करने पड़ेंगे यह group हमारा complete हो गया अब बस इनको यहाँ पर देख लेते हैं यह किस किसको represent कर रहे हैं double 0, double 1 यानि की double 0, double 1 मतलब 3 तो हम लिख देंगे 3 then triple 1, 0 triple 1, 0 यानि की E मतलब 14 हम लिख देंगे E then point को as it is लिख देंगे then double 0, 1, 0 किसको represent कर रहे हैं double 0, 1, 0 यानि की 2 को तो हम यहाँ लिख देंगे 2 तो यह हमारा answer आ गया hexadecimal में जो की हमें solve करना था 3E.2 एक बार इसको repeat कर लेते हैं क्या करा इसमें? question था 76.1 octal में था hexadecimal में convert करना था अभी थोड़े देपहले मैंने आपको बताया इस तरह की conversion में अगर octal है उसको hexadecimal में convert करना है तो पहले हम octal को binary में convert खरेंगे इस तरह से then binary को hexadecimal में convert करेंगे इस तरह से तो इसको जब हम binary में convert कररें तो हमें यह table का use करना है तब हमने देखा 7 झो है वो हमारा triple 1 को represent कर रहा है तो हमने यह लिख दिया, ट्रिपल वन, then हमारा अगला है 6, 6 represent कर रहे, double one zero को वो हमने यह लिख दिया, then point one यानि की double zero one, यह six हो गया, double zero one, वो हमने यह लिख दिया, अब हमें hexadecimal में convert करना है, तो हमें 4-4 का ग्रूप बनाना पड़ेगा, यहाँ पर 4 का ग्रूप बनाने के लिए हमें क्या करना था, एक number zero insert करना था, right side में, वो insert करके यह ग्रूप complete हो गया, यहाँ पर 4-4 के बनाने थे, यह already था, यह बनाने के लिए 2 zero हमने और insert करे, फिर इनकी चार-चार ग्रूप इंकी pair कर दिया, pair करने के बाद, double zero, double one, three को represent कर रहा था, then triple one zero, e को represent कर रहा है, यानिकी 14 को, then point as it is लिए, double zero, one zero, again two को represent कर रहा है, वो हमने लिए लिए, बस point जैसा है, वो as it is लिएना है, तो यह question हमारा convert हो गया, octal to hexadecimal, देखें कितना easy question था, अब next question देख लेते हैं, next है हमारा hexadecimal को हमें octal में convert करना है, इसको rough कर ले देए, convert 7a, 7a point c, जो की हमारा hexadecimal में है, इसे हमें convert करना है, octal में, 7a point c, तो सबसे पहले हमने अभी जैसा कि इसका pattern देखा था, hexadecimal में है, तो पहले उसे binary में convert करेंगे, then binary को octal में, तो पहले hexadecimal को binary में convert करना है, तब हम यह table का use करेंगे, तो यहाँ पर हम 7a point c हमारे पास है, 7 हमारा represent कर रहा है, 0, 111, 0 को इसको question यहाँ लिख देते हैं, यह है हमारा 7a point c, जो की hexadecimal में है, 7 represent कर रहा है, 0, 111 को, हम वो लिख देंगे, 0, 111, ठीक है, a हमारा किसको represent कर रहा है, a हमारा represent कर रहा है, 10 को यानि की 1010, वो हम लिख देंगे, 1010, ठीक है, point को as it is लिखा, c हमारा represent कर रहा है, 12 को जो की है, double 1, double 0, तो हम वो यहाँ लिख देंगे, double 1, double 0, यह आगया हमारा conversion किसमे, octal में, binary में, यह conversion आगया हमारा binary में, अब इसको हमें convert करना है, octal में, octal में convert करने के लिए हमें यहाँ 3-3 का group बनाना पड़ेगा, तो 3-3 का group बनाने के लिए, यहाँ से शुरू करेंगे, यह एक group, यहाँ यह बन गया, ठीक है, इसी तरह एक group यहाँ बन गया, एक यहाँ बन गया, लेकिन यहाँ नहीं बना और यहाँ नहीं बना, यहाँ बनाने के लिए हमें अपनी तरफ से 0-0 insert करना होगा, तो वो हम यहाँ कर देते हैं, तो यहाँ पर 1-0 हमने insert कर दिया, 2-0 क्योंकि हमें 3 का group बनाना है, तो यह group complete हो गया, इसी तरह से यहाँ दो number है, एक number और कर देंगे, तो 3 का group यह complete हो जाएगा, तो अब यह सारे group 3-3 के बन गया है, बस अब हम यहाँ देख लेंगे कौन सा number किसको denote कर रहा है, वो हम यहाँ देख लेते हैं, अब हमारे पास, यहाँ जो number है, उसमें 001 जो represent कर रहा है, वो वहाँ पर हम देखेंगे, तो वो 1 को represent कर रहा है, 001 हमारा represent कर रहा है 1 को हम लिख देंगे 1 111 represent कर रहा है 7 को हमने लिख दिया 7 010 हमारा represent कर रहा है 2 को हमने लिख दिया 2 Then point as it is 1110 हमारा represent कर रहा है 6 को हमने लिख दिया 6 000 represent कर रहा है हमारा 0 को हमने लिख दिया 0 तो यह हमारा convert हो गया binary से octal में और फूरा अगर conversion देखें तो यह हमारा conversion हो गया hexadecimal से octal में answer आ गया 172.60 एक बार हम इसे discuss कर लेते हैं दुबारा से repeat कर लेते हैं question था 7a.c hexadecimal में इसे हमें octal में convert करना था इस question को करने का pattern जो है वो यह है कि पहले hexadecimal को आप binary में convert कर लेंगे तो वो हमने 7 hexadecimal में जो है वो हमारा pattern जो है 0111 0 वो हमने लिख दिया 0111 ठीक है उसके बाद 7 को लिखा है 0111 वो हमने यह लिख दिया फिर A है हमारा 10 जो की है 1010 वो हमने लिख दिया उसके बाद point as it is लिख दिया then c है हमारा 12 याने की डबल 1 डबल 0 वो हमने लिख दिया यह हमारा binary में आ गया इसको octal में convert करने के लिए हमें 3-3 की grouping कर दिया है जिसके लिए यहाँ पर हमारे पास 3 का एक number अलड़ी present है यहाँ पर single 0 है इसमें 2-0 और लगाएंगी तो यह 3 का group पूरा हो जाएगा अब यह 001 हमारा represent कर रहा है 1 को वो हमने लिख दिया then 7 11 represent कर रहा है 7 को वो 7 हमने लिख दिया then 010 represent कर रहा है 2 को वो 2 हमने लिख दिया point as it is लिख दिया इसके बाद मनला point जो है वो as it is लिख देना है then 11 0 है उसको हमने represent कर रहा है वो 6 से तो हमने 6 लिख दिया और 000 रेप्रिजेंट कर रहा है जीरो से तो वो 0 हमने यहां लिख दिया यह conversion हो गया हमारा hexadecimal into octal में आभी तक हमने जितने भी question देखे I hope आपको सारे समझ में आ गए होंगे अगर आपको हमारा यह channel पसंद आ रहा है तो आप इसे जादा स्यादा like, share और subscribe करें आगे की class में हम आगे के conversions को solve करेंगे और तब तक आप इसको अच्छे से practice करें